2014 का वो माहौल याद कीजिए जब नरेंद्र मोदी किसी मंच से खड़े होकर नारा लगाते थे तो वहां पर मोदी को सुनने आया हुजूम मोदी मय हो जाता था। हर किसी के जुबान पर सिर्फ मोदी रहते थे। मोदी ने 14 में जब अपनी छवि बनानी शुरू की तो उसके बाद लोगों ने नरेंद्र मोदी को एक बड़े प्रभावशाली नेता के रूप में देखा। जब भी मोदी बोलते थे तो एक बड़ा तबका उन्हें सुनकर ये समझता था कि अगर मोदी बोल रहे हैं तो वो कुछ जरूर बड़ा बात बोल रहे होंगे, और यहीं से शायद मोदी भक्त या फिर बीजेपी भक्त नाम के शब्द प्रचलन में आए। और कुछ समय बाद तक ऐसा वक्त भी आया जब लोगों के बीच नरेंद्र मोदी की छवि धूमिल होनी शुरू हो गई। वैसे कई मौके आए जब चुनाव के दौरान नरेंद्र मोदी ने मन से पूरी तरीके से राजनीतिक बयान दिया और तब लोगों के बीच जो एक मत था कि राजनीति सिर्फ अपने के लिए या फिर अपनों के लिए होता है, वो फिर से सच हो गया। आज इसी अपने और अपनों के बीच Bihar की राजनीति फंसकर रह गई है। राजनीति के दलदल के अंदर ही अंदर परिवारवाद ने अपना पूरा पैर जमा लिया है और आप और हम बॉलीवुड में फैले परिवारवाद को लेकर ही हाय तौबा करते रहे। सुशांत की मौत के बाद हमने पूरे बॉलीवुड को बायकॉट करने का बीड़ा उठाया। कुछ दिन बाद ही जब मीडिया ने उस मुद्दे को उठाना छोड़ दिया तो फिर हम वापस अपने जोन में आ गए। हमें तो ये दिखाई देता है कि बॉलीवुड में नेपोटिज्म की वजह से अच्छे अच्छे टैलेंट कहीं गुमनामियों में खोकर रह गए हैं, लेकिन ये दिखाई नहीं देता है कि नेपोटिज्म की वजह से किस तरह Bihar की इकोनॉमी को कुछ खानदान चूस रहे हैं। और शायद यही वो वजह है कि कोई नेता अपने परिवार को बढ़ाने के लिए नियमों को भी तोड़ रहा है। जीतन राम मांझी ने जब अपने दामाद को अपना पर्सनल सेक्रेटरी नियुक्त किया था, उस वक्त किसी प्रकार का कोई बवाल नहीं हुआ था, जबकि ये नियम के विरुद्ध था। थोड़े दिन बाद कुछ राजनेताओं ने हल्ला तो किया था, लेकिन जनता के बीच उसका कुछ असर नहीं दिखा। लेकिन किसी बड़े मंच पर जब चढ़कर नरेंद्र मोदी ये कहते हैं कि Bihar में अब नेपोटिज्म हार रहा है और विकास जीत रहा है, तो लगता है कि राजनीतिक दलदल के काले रंग के नीचे ये नेता कितने कारनामों को छिपाने की कोशिश कर रहे हैं। राजनीति में परिवारवाद इतना बढ़ गया है कि लोग इंतजार करते हैं कि कब उसका उत्तराधिकारी राजनीतिक बयान देने के लायक हो जाए, ताकि उसे जल्द से जल्द अपने एम्पायर को बढ़ाने के लिए लगा दिया जाए। भले ही Bihar फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का नारा लगाकर वोट मांगा जाए, लेकिन सच्चाई तो यही है कि Bihar की सियासत फैमिली फर्स्ट के फॉर्मूले पर चल रही है। यहाँ तो लोग बस फिराक में रहते हैं ताकि जल्द से जल्द अपनी विरासत संतान को सौंपने का मौका मिल जाए। यहाँ सिर्फ बेटा या बेटी के लिए नहीं, बल्कि भाई के लिए, भतीजा के लिए, पत्नी के लिए, समधी के लिए और समधन तक के लिए सबकी व्यवस्था की गई है। यहाँ तो लोग अगर सत्ता से हटते भी हैं तो अपने किसी प्रतिनिधि को वहाँ पर बैठा कर रखते हैं ताकि विकल्प खत्म ना हो जाए। पति अगर जेल में होता है तो पत्नी चुनाव लड़ती है ताकि पति की विरासत को संभाला जा सके। कोई बड़े नेता मरते हैं तो उनके परिवार के लोग उनकी ख्याति का इस्तेमाल करके बड़े बड़े मंत्री पद तक पहुंच जाते हैं। 97 में जब लालू को यह लगा कि वो जेल जा सकते हैं तो उन्होंने अपनी पत्नी को Bihar का मुख्यमंत्री बना दिया। ठीक उसी प्रकार जब नीतीश कुमार ने इस्तीफा दिया था तो जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री बनवा दिया था। Bihar में अपना कद बढ़ाने की फिराक में लगी लोजपा पूरी तरीके से परिवारवाद पर चल रही है। पहले रामविलास पासवान राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, फिर जब रामविलास पासवान बीमार रहने लगे तो उन्होंने चिराग पासवान को राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया। रामविलास के भाई पशुपति कुमार पारस लोजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं। रामविलास के तीसरे भाई संसदीय दल के नेता हैं और आज चिराग पासवान लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और सांसद भी। और अगर आरजेडी के परिवारवाद की बात की जाए तो इसे लेकर काफी बवाल हो चुका है। पप्पू यादव ने जब आरजेडी के परिवारवाद पर आरोप लगाया था तब उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया था। आरजेडी के बड़े बड़े नेता आरजेडी को छोड़कर दूसरे पार्टी में चले गए, लेकिन लालू प्रसाद यादव के करीबी का प्रमोशन होता रहा और ये लोग सांसद तक बन गए। लालू के जब चुनाव लड़ने पर रोक लगी तो उनका टिकट उनकी बेटी मीसा भारती को दे दिया गया। बहती नदी में तेजस्वी और तेज प्रताप भी बिहार के सबसे बड़े नेता के तौर पर लॉन्च हो गए। तेजस्वी सीधे बिहार के उप मुख्यमंत्री बन गए और तेज प्रताप बिहार के स्वास्थ्य मंत्री। जो परिवारवाद जवाहरलाल नेहरू के समय में इंदिरा गांधी को कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने से शुरू हुआ था, उसे धीरे धीरे बिहार के नेताओं ने भी अपनाना शुरू कर दिया। एक भी ऐसी पार्टी नहीं है जिसका नाम लेकर मैं ये कह सकूं कि इस पार्टी ने परिवारवाद को बढ़ावा नहीं दिया। कई बार राष्ट्रवाद का नारा देने वाले bjp भी परिवारवाद के सामने झुक गए। सीपी ठाकुर के दबाव के आगे उनके पुत्र विवेक को विधान पार्षद बनाना पड़ा। हुकुमदेव नारायण यादव के पुत्र अशोक यादव भी विधायक बन चुके हैं। बेटे को अगर अपनी पार्टी से टिकट नहीं मिलता है तो बेटा किसी दूसरी पार्टी में शामिल होकर भी चुनाव लड़ लेता है। औरंगाबाद के सांसद सुशील सिंह के भाई को टिकट नहीं दिया गया तो वो आरजेडी के टिकट पर लड़े। काराकाट के सांसद महाबली सिंह कुशवाहा के पुत्र को भी जब टिकट नहीं मिला तो उन्होंने आरजेडी से चुनाव लड़ लिया। श्री रघुवंश प्रसाद सिंह ने अंतिम समय में जब आरजेडी छोड़ा था तो उनकी मृत्यु के बाद उनके बेटे ने जदयू ज्वाइन कर लिया और जदयू ज्वाइन करने के बाद उन्हें टिकट भी मिला और उन्होंने चुनाव भी लड़ा। पटना से पूर्व सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री रह चुके shatrughan सिन्हा की पार्टी ने उनके बेटे को टिकट दिया और पटना के बांकीपुर से लव सिन्हा ने उस टिकट पर चुनाव लड़ा। निखिल मंडल, जो बिहार के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बीपी मंडल के पोते हैं, उन्होंने मधेपुरा से चुनाव लड़ा। अनंत सिंह खुद जेल में थे जब उनकी पत्नी नीलम देवी को यह लगा कि उनके पति का टिकट इलेक्शन कमीशन काट सकता है तो उन्होंने निर्दलीय पर्चा भर दिया ताकि अगर अनंत सिंह का टिकट कट भी जाता है तो वो उनकी जगह पर चुनाव लड़े। पर जब अनंत सिंह का टिकट बच गया तो उनकी पत्नी नीलम देवी ने अपना पर्चा वापस ले लिया और अनंत सिंह ने चुनाव लड़ा। चंद्रिका राय, जो बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री दारोगा प्रसाद राय के बेटे हैं, उन्होंने भी जदयू के टिकट से परसा से चुनाव लड़ा। केंद्रीय मंत्री दिग्विजय सिंह की बेटी श्रेयसी सिंह ने भी bjp के टिकट पर जमुई से चुनाव लड़ा। शरद यादव की बेटी सुभाषिनी यादव ने भी कांग्रेस के टिकट से चुनाव लड़ा। तो ऐसे उदाहरण बहुत सारे हैं जो इस बार बिहार के विधानसभा चुनाव में देखने को मिले हैं, लेकिन ऐसे भी कई उदाहरण हैं जिसके परिवारवाद की नींव बहुत पहले ही रख दी गई थी, लेकिन उसका प्रभाव बाद में देखने के लिए मिला।
Bihar के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह और समाजवादी नेता कर्पूरी ठाकुर ने परिवारवाद से परहेज किया और बेटों को राजनीति में आने नहीं दिया, लेकिन बाद में स्थिति बदल गई और श्री कृष्ण सिंह के पुत्र बंदी शंकर सिंह भी विधायक बने और Bihar सरकार में मंत्री भी बने। कर्पूरी ठाकुर के पुत्र रामनाथ ठाकुर ने भी पिता के बदौलत मंत्री पद तक हासिल किया। Bihar के विभूति कहे जाने वाले अनुग्रह नारायण सिंह के पुत्र सत्येंद्र नारायण सिंह भी मुख्यमंत्री बने और परंपरा आगे बढ़ी। उनके पुत्र भी निखिल कुमार औरंगाबाद से सांसद और बाद में राज्यपाल पद तक पहुंचे। जब वो दिल्ली पुलिस की नौकरी में थे तो पत्नी श्यामा सिन्हा औरंगाबाद की सांसद थी। परिवारवाद के इतने उदाहरण मेरे हिसाब से काफ़ी हैं इस बात को समझने के लिए कि Bihar की राजनीति किस तरीके से पब्लिक से पर्सनल होती जा रही है। लेकिन फिर भी अगर हमें और आपको सब कुछ ठीक लगता है तो फिर Bihar को बदलने का बात झूठा लगना चाहिए। संविधान में भले ही परिवारवाद का जिक्र ना हो, लेकिन परिस्थिति के हिसाब से जिस प्रकार हमें योग्य और अच्छे नेताओं की जरूरत है, उस परिस्थिति के हिसाब से तो Bihar में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। और अगर नारा के हिसाब से कहा जाए तो Bihar में बाहर तो है ही, क्योंकि फिर से Bihar में नीतीश कुमार है। धन्यवाद।